Hey guys, welcome back to my channel. मैं हूं श्वेता और आज इस वीडियो में हम लोग जानने वाले हैं कि बेबी जो गर्भस्थ शिशु होता है वो अपने गर्दन के चारों तरफ गर्भनाल के लपेटे लगा लेता है, उसके क्या कारण होते हैं, क्या उससे बेबी को कोई डेंजर हो सकता है, क्या बेबी को कोई दिक्कत हो सकती है, इसमें हमारी normal delivery हो सकती है या नहीं हो सकती है, क्या माँ की गलतियों के कारण बच्चे के गले में गर्भनाल लिपट जाती है, वो सारी चीज़ें आज हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो वीडियो पे एंड तक बने रहिए, वीडियो आपके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव और यूज़फुल होने वाला है। तो वीडियो को अभी से लाइक कर दीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ऐसी बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। बहुत बार आपने सुना होगा जब सेवेंथ या एट मंथ चल रहा होता है और जब आप अल्ट्रासाउंड कराने के लिए जाते हैं तो डॉक्टर आपको बताते हैं कि बच्चे ने गर्भनाल को अपने गर्दन में लपेट रखा है, एक या दो बार, ज़्यादा से ज़्यादा तीन बार हो सकता है, इससे ज़्यादा लपेटे नहीं लगाता है। तो यहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा स्ट्रेस हो जाता है, बहुत ज़्यादा टेंशन हो जाती है, परेशान हो जाती हैं आपकी अब क्या होगा, क्या normal delivery होगी या नहीं होगी, कहीं बच्चे को तो कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी। तो यहाँ पर आप टेंशन मत लीजिए, बच्चे को गर्भनाल लपेटने से कोई दिक्कत नहीं होती है, क्योंकि गर्भनाल में एक चिपचिपा और चिकना पदार्थ पाया जाता है जो बच्चे की गर्दन में गर्भनाल को कसने नहीं देता है। तो यहाँ पे बच्चे को लेके आप बिल्कुल भी टेंशन नहीं ली। और यहाँ पे एक और बात आती है कि normal delivery हो सकती है, तो normal delivery बिल्कुल हो सकती है। अगर बच्चे ने एक फंदा लगाया हुआ है तो अच्छे डॉक्टर के पास जाएंगी तो वो normal delivery आसानी से करा देते हैं, लेकिन अगर दो फंदे हैं तो मे बी ना हो। लेकिन जब तक हमारा डिलीवरी का टाइम आता है, बहुत सारे केसेस में ऐसा होता है कि गर्भनाल अपने आप से खुल जाती है या बच्चा जब अपने सर को फिक्स करता है सर्विक्स में जाके तो वो गर्भनाल को खोल लेता है। बहुत सारे केसेस में ऐसा होता है, तो इस चीज़ की भी टेंशन आप ना लें। अब हम जानेंगे उन कारणों के बारे में जिसके चलते बच्चा अपने गर्दन के चारों तरफ गर्भनाल को फंसा लेता है। तो सबसे पहला कारण यही होता है कि बच्चे की जो गर्भनाल होती है वो बहुत ज़्यादा लंबी होती है। जब बच्चा एक्टिविटी करता है, घूमता है पेट में, तब क्या होता है कि गर्भनाल को वो अपने गले में फंसा लेता है। तो एक तो सबसे पहला कारण यही होता है। दूसरा होता है amnioticfluid, जिसमें बच्चा रहता है, जो पानी की थैली होती है चारों तरफ, वो अगर पानी बहुत ज़्यादा है, बच्चे को बहुत ज़्यादा एक्टिविटी करने का मौका मिल रहा है, बहुत सारा पानी है तो बच्चा अच्छे से उसमें तैरता रहता है और इस वजह से वो अपने चारों तरफ गर्भनाल को लपेट लेता है। दूसरा होता है बेबी जब पोजीशन चेंज करता है, एक पोजीशन से दूसरी पोजीशन में जाता है, आप कभी सर इधर फील करेंगी लेफ्ट साइड में, कभी राइट साइड में फील करेंगी, तो ऐसा होता है कि बच्चा अपने गर्भनाल को लपेट लेता है। दूसरा होता है कि अगर आपकी ट्विंस pregnancy है तो बहुत सारे चांसेस होते हैं कि बच्चे के गर्भ गर्भनाल जो है बच्चे के गले में लिपटी हो सकती है। तो ये सारे कारण होते हैं। यहाँ पे बहुत सारे लोग आपको बोलेंगे कि आपकी कमी की वजह से या आपकी गलती की वजह से यहाँ पे बच्चे के गले में गर्भनाल लिपट गई है, तो ऐसा कुछ भी नहीं होता है। माँ की कोई भी गलती की वजह से बच्चे के सर में गर्भनाल नहीं लपेट सकती है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है।
हाँ, यहाँ पे आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है कि आपको अपने डॉक्टर से लगातार बात करते रहना है। अगर ऐसा कुछ भी हो रहा है तो अपने आप से कोई भी डिसीजन नहीं लेना है, अपने आप से कुछ भी नहीं करना है, चाहे कोई कुछ भी बोल रहा हो, सिर्फ डॉक्टर की ही बात माननी है। आई होप कि वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। वीडियो यूज़फुल लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक जरूर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ऐसी ही बहुत सारी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ के लिए। Thank you, thank you so much for watching. Thank you.